Good evening, नमस्कार। मेरा नाम Sujay Gupta है और आप देख रहे हैं Carlo dot in present Saturday Stardom live. मेरी आज की गेस्ट थिएटर, टीवी और फिल्म्स की एक चुनिंदा अभिनेता हैं। यही नहीं, लॉकडाउन के दौरान उन्होंने अपना एक ब्रांड डेवलप किया भनो डॉट इंडिया करके, जिसमें वो हैंडीक्राफ्ट को प्रमोट कर रही हैं। जी हाँ, I am talking about none other than Yamini Singh. Let's connect with her. Yamini Singh, thank you so much for joining all our audiences today. बहुत अच्छा लगा आप हमारे सभी दर्शकों के साथ जुड़ने के लिए अपना कीमती समय देने आई हैं और uh, काफी लोग बड़ी देर से वेट कर रहे हैं। कैसे हैं आप, क्या चल रहा है?
नमस्कार Sujoy, thank you so much मुझे इनवाइट करने के लिए। ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे लिए uh, काफी गर्व की बात है कि आपसे बात कर रही हूँ। It's really lovely and मैं बल्कि I was looking forward to it, और अब जब वाकई में ये हो रहा है तो मुझे बहुत मजा आ रहा है। Thank you.
काफी लोग they people want to ask, काफी लोग वेट कर रहे हैं काफी देर से। ट्वेंटी ट्वेंटी कैसा रहा आपका? कुछ ऐसा नया मजेदार कुछ सीखा आपने ट्वेंटी ट्वेंटी में?
अरे सीखा क्या, मैंने अपना ब्रांड डेवलप कर लिया है। मेरा ब्रांड है ऑनलाइन uh, मेरे बिजनेस का भनोट डॉट इंडिया, उसे आप फॉलो कीजिए। हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट है, जो लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में बाकी कुछ नहीं हो रहा था लेकिन ये हो रहा था, तो मेरे लिए तो अच्छा ही रहा।
ओके ओके और जब लॉकडाउन में थे आप तब कैसा रहा एक्सपीरियंस रहा?
uh, काफी हद तक ठीक रहा, क्योंकि मैं आ, अपने आप को एज एन एक्टर हम लोग इस चीज को मानते हैं कि इन बिटवीन टाइम जो होता है उसको हम लोग कितना कंस्ट्रक्टिवली यूज कर सकते हैं, और ये तो बहुत सारा in between <laughs> in between time था, तो Uh, मेरे लिए ये बहुत अच्छा रहा कि हम लोगों ने अपना ब्रांड क्रिएट किया uh, और ऑनलाइन गए उस चीज को लेकर के।
जी जी
So it was very fruitful, very productive, very positive, और इस चीज ने मुझे बहुत सेन रखा। So it was really nice, I will not complain. मैं हेल्दी भी थी।
<laughs> ओके। आपको मतलब इतना काफी ज्यादा टाइम इंडस्ट्री में हो गया। It's been I think more than thirty years that you been part of this industry. Journey कैसी रही?
Not not More than thirty, it's about twenty eight years. मैंने नाइंटी थ्री में पहला काम किया था, तो yes ऑलमोस्ट।
I think तर्पण किया था आपने पहला।
जी हाँ, उससे पहले तर्पण से पहले मैंने श्याम बेनेगल ने uh, कुछ एड्स किए थे यूनिसेफ के लिए।
जी।
तो आ, मेरा प्रिविलेज रहा कि श्याम बाबू के डायरेक्शन के अंडर मैंने कैमरा के सामने खड़ा होना सीखा है कि शोल्डर्स को कैसे रिलैक्स रखते हैं, वो सब कुछ जो है श्याम बाबू ने मुझे सिखाया है। And I am eternally grateful to him. And उसके बाद वहां से मुझे तर्पण मिली और उस जमाने में वर्ड ऑफ माउथ से होता था काम, तो बहुत बढ़िया रहा मेरे लिए, बड़ा इजी रहा मेरे लिए।
वाह। तर्पण में आप ओमपुरी जी के साथ थी, मतलब इतनी वर्सेटाइल एक्टर और आप एकदम स्टार्ट कर रहे थे, तो वो एक्सपीरियंस कैसा था? मतलब मूवी टोरंटो फिल्म फेस्टिवल में नॉमिनेट हुई थी।
मैं उनके साथ नहीं थी, मैं उनके साथ नहीं थी, मैं उनकी बेटी का कैरेक्टर प्ले कर रही थी, तो वो मेरे लिए अपने आप में अचीवमेंट था।
जी जी।
मैं ये कह ही नहीं सकती कि मैं उनके साथ काम कर रही हूँ, मैं उनकी बेटी का कैरेक्टर प्ले कर रही थी और हम सेट पे बैठकर देखते थे, सीखते थे, क्योंकि उस समय वीडियो असिस्ट नहीं होता था, तो हम लोग सेट पे बाकायदा बैठते थे और देखते थे कि वो कैसे कर रहे हैं, और उनसे मैंने कंटिन्यूटी सीखी है कि Actor को अपनी कंटिन्यूटी मेंटेन करनी होती है।
यस। जी जी। ओह okay.
वो चीज जो है मैंने ओमपुरी साहब से सीखी थी कि अपनी बाजू कौन सी कितनी होनी चाहिए, बिंदी कैसी है, आपका कौन से तरीके के शॉल लिया है, किस तरह से पल्ला है, सब चीजों का मैं ध्यान रखती हूँ, इसलिए क्योंकि मैंने I learn from the best.
Hmm hmm. Yes, I am sure of that. मतलब वो movie it went on to getting nominated for Toronto Film Festival and all. मतलब आपको काफी अंदर से लगता होगा ना, अरे यार ये तो कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया। <laughs>
नहीं, मेरे लिए तो ज्यादा बड़ा नहीं, मेरे लिए तो बहुत ही अच्छी बात थी, लेकिन इतने सारे धुरंधर उसमें एक्टर्स थे, रेवती थी उसमें, आ, उसमें पवन मल्होत्रा थे, उसमें उसमें मनोहर सिंह जी जो इतने दिग्गज थिएटर के एक्टर हैं वो थे, आ, मतलब जितने एन एस डी के रविंद्र, they were, you name it and they were there.
जी जी। करेक्ट।
So मेरे लिए स्कूलिंग, मैं मैं तो बड़ी सेल्फिश एक्टर हूँ ना, मेरे तो मेरे को तो सीखना था और मुझे अगर इतनी अच्छी स्कूलिंग मिल रही है तो इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है।
हम्म, हम्म। बैठे बैठा स्कूल में मिल रहा है, इतना बड़ा, इतना टैलेंट का भंडार, पूरी लाइब्रेरी मिल रही है आपको तो। <laughs>
बिल्कुल बिल्कुल, एंड टच वुड, मुझे लगता है मैं लकी हूँ, मेरी जितनी इनवेरिएबली फिल्में होती हैं वो इंटरनेशनल अवार्ड्स ले ही लेती हैं, पता नहीं किस वजह से, पर हो जाता है।
तो ये बहुत बढ़िया है, ये तो मतलब this is ऊपर वाले का ब्लेसिंग। अच्छा, what I wanted to know was कि मतलब ये uh, श्याम बेनेगल जी तक जो सफर रहा, वहां तक आपका, I came to know that you are from Delhi, you born in Delhi, तो वो मतलब कैसे ये एक्टिंग की शुरुआत हुई, कैसा रहा childhood, which school did you go to?
uh, जी हाँ, मैं पैदा दिल्ली में हुई थी, बेस हॉस्पिटल आर्मी कैंट में, क्योंकि मेरे फादर आर्मी में थे, लेकिन उस वक्त वो बांग्लादेश में थे। सेवेंटी मैं ओके, मेरी अब आपको एज पता चल रही है।
<laughs> सेवेंटी वन वॉर में वो वहां पर थे, तो मेरी मदर मेरे ग्रैंडफादर के पास थी। बट यस, बेस हॉस्पिटल में मैं पैदा हुई थी, बट उसके बाद हम लोग अलग अलग जगह पर रहे एंड बम्बई में मैंने अपना टेंथ यहाँ पे किया। उसके बाद चंडीगढ़ जाके uh, जो मेरी फर्दर स्टडीज हैं वो वहां पे करके, उसके बाद नाइंटी थ्री से मैं uh, जो है बॉम्बे में काम कर रही हूँ एंड टचवुड काम मिलता गया और सफर चलता गया।
जी, Okay, very nice. काफी सारे टीवी सीरियल्स में आपने काम किया, मतलब how do you compare working in a T V serial versus working in a movie?
देखिए, ये बड़ा अच्छा सवाल है और इस चीज को मैं क्लियर करना चाहती हूँ पब्लिक के सामने और सबको ये कहना चाहती हूँ, बेसिकली काम है।
Hmm
हाँ, आप थिएटर वर्सेस सिनेमा कैमरा के सामने अगर बोलते हैं तो फर्क है, लेकिन अगर आप टेलीविजन और फिल्म्स को कंपेयर करते हैं तो ऐसा कोई कंपैरिजन होता नहीं है, क्योंकि दोनों में आप कैमरा के सामने होते हैं एंड आप उसी उसी तरीके से बॉडी लैंग्वेज आप अपनी बना लेते हैं ताकि आप वैसे काम कर सकें।
okay. Hmm
सो टेलीविजन एंड सिनेमा में बहुत ज्यादा फर्क नहीं। ये है कि हाँ, टेलीविजन में आपको बहुत ज्यादा घंटों के लिए काम करना पड़ता है।
हाँ, क्योंकि number of episodes are more.
Yes, but film में उतना ही होता है, पर उसकी प्री प्रिपरेशन बहुत होती है, तो उस वजह से एक एक्टर के लिए इजी हो जाता है मैनरिज्म पकड़ना एंड न्यूएंसेस पकड़ना, वो सब चीजों के लिए that is of course there.
हाँ, तो बट और वैसे भी आजकल तो ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स और वेब सीरीज ही ट्रेंड में चल रहे हैं। What are your views on it? आपकी कोई upcoming Series?
Very good. Uh, बात चल रही है, अगर इंशाल्लाह हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। uh, मुझे ये लगता है कि it is, जब हम लोगों ने uh, काम शुरू किया था उस वक्त सैटेलाइट चैनल्स नहीं हुआ करते थे और जी सिर्फ आया था, तो तब भी हम लोग बहुत खुश हुए थे कि लोगों को देखिए इतने इतना टैलेंट है हमारे देश में, तो अगर हमारे पास एक मीडियम और बढ़ता है काम दिखाने के लिए तो it is good for everybody.
जी जी जी,
You know, जब सैटेलाइट चैनल आए थे बहुत सारे एक्टर्स आए, बहुत सारे लोगों को काम मिला, बहुत सारे रेवेन्यू जनरेट हुए हैं।
absolutely,
I am sure you will be aware of it, public भी अवेयर होगी कि it's a multi billion dollar industry, television is huge.
yes, true true true.
और उसके बाद अब जब ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स आ गए और लोगों को काम करना, इनफैक्ट बहुत अच्छी जो एक्टर्स हैं उनको सामने अपनी परफॉर्मेंसेस लाने का, because it's very real, it's not over the top, जबकि O T T में बट ओवर the top बिल्कुल it's very subtle, it's very real, it's very connecting. तो मुझे लगता है O T T
And I think आज की डेट में ऑडियंसेस को वो ज्यादा you know series that comes out connecting with them ज्यादा पसंद आ रही है।
yes बिल्कुल, because वो रिलेट कर पाते हैं ना उस चीज से कि ये नॉर्मल बात कर रहे हैं, ये हम जैसे लग रहा है हम अपनी ही बात कर रहे हैं।
जी। करेक्ट।
तो ये आपको आप जो कैरेक्टर है उसके साथ कनेक्ट कर पाते हैं rather than looking up to the character. जैसे फिल्मों में होता है, अब आप अमिताभ बच्चन को देखते हैं, you know मसीहा गरीबों का और ये सब, तो आप उनको ओवर the top बना देते हैं, आप उनको लाउड लार्जर देन लाइफ बना देते हैं।
जी।
लेकिन जब आप टेलीविजन या ये ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को देखते हैं तो आप कनेक्ट करते हैं, अच्छा ये मेरा भी हो सकता है, ये मेरी भी कहानी हो सकती
Correct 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 I completely.
है। That's the advantage. Yes.
वैसे इससे जैसे आपने कहा कि ओ टी टी में अभी कहीं बात चल रही है, इसके अलावा जो आपका पुराना एक्सपीरियंस रहा है, एज पर you कौन सा रोल सबसे ज्यादा आपका चैलेंजिंग रहा है? Any role that you always cherish कि भाई इसी रोल ने मुझे सबसे ज्यादा सब कुछ सिखाया?
Um, क्योंकि <laughs> again very difficult question, but I will tell you that uh, during this whole journey uh, मैं आपको बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग इंसिडेंट्स बता सकती हूँ। जैसे एक तो जो कॉमेडी सीखी थी uh, उस जमाने नाइंटी फाइव या नाइंटी सिक्स की बात है, कोलगेट टॉप टेन करके आया करता था, जो काउंटडाउन शो होता था सॉन्ग्स के लिए, जो सतीश कौशिक और पंकज कपूर साहब uh, करते थे।
जी। हाँ जी, हाँ। यस यस यस। पंकज कपूर साहब ji.
I was opposite Satish Kaushik in that.
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वहां से कॉमेडी सीखने को मिली मुझे, मतलब उधर बहुत अच्छा रहा। फिर उसके बाद आ, ये बात है नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन या टू थाउजेंड, मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, एक सीरियल आया करता था बालाजी का जिसका नाम था घर एक मंदिर, जिसमें मैं आ, मेरी बेटियां बताई गई थी चौबीस पच्चीस साल की, जबकि मैं खुद ही उनतीस साल की थी, उनतीस बीस तीस साल की थी।
जी। जी। हाँ, hmm,
Along with it in the same breath मैं एक डी डी का सीरियल था जिसका नाम था शहनाई यूटीवी यूटीवी का, और वो उसमें मैं घर के सबसे छोटी बेटी का कैरेक्टर प्ले कर रही थी।
यस यस।
तो आप ये ग्राफ देखिए, एक जगह मेरी बेटियां हैं और दूसरी जगह मैं घर की सबसे छोटी बेटी हूँ।
ओके। पूरा साइन पे है। हाँ, मैं छोटी बेटी हूँ।
तीसरा तीसरा इंसिडेंट दो हज़ार छह की बात है, मैं एक सीरियल कर रही थी मेरी डोली तेरे अंगना, ये जी पे आता था, जिसमें अगेन मैं अनमैरिड की घर की और बहुत चुलबुली और lively and very positive and very sweet.
हाँ, जी।
At the same time मैं घर एक मंदिर कर रही थी जिसमें मैं आ, मेरे बड़े बड़े बच्चे हैं और मैं आ, एक कैंसर पेशेंट हूँ, और उसमें मैंने पूरा सीरियल जो है उस जमाने में बिना मेकअप के किया था, ताकि वो अगेन कनेक्ट कर सके कि आप कैंसर पेशेंट लैशेज और मेकअप के साथ और ग्लॉस के साथ और ब्लश ऑन्स के साथ नहीं हो सकता।
जी जी।
So again those two characters were so varied and the graph was huge.
hmm
So मेरे लिए तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो मैंने अब जैसे हासिल किया था सोनी का, जिसमें जायद खान वगैरह थे दो तीन साल पहले।
जी
Again single lady, very strong. मैंने वो कभी भी रिग्रेसिव uh, के बहू और सास वैसे सीरियल्स मुझे शायद मिले नहीं या मैंने किए नहीं या जो भी रहा। I have always done very powerful characters.
Ji, okay, more power to you. इसके अलावा जैसे <laughs> जैसे आपके आपने अपने सीरियल्स के बारे में बताया और कैरेक्टर्स के बारे में बताया, एनी फेवरेट को एक्टर जिनके साथ आपने हमेशा से खूब मजे किए?
Thank you. जी। ओफो, इतने सारे। कॉमेडी के लिए Tiku Talsania is my favourite.
ठीक है।
हम हम लोग एक सीरियल कर रहे थे, मेरे घर आई एक नन्ही परी दो हज़ार नौ में कलर्स का, उसमें Kulbhushan Kharbanda was my father in law. उनके साथ तो कमाल ही एक, मतलब वो अपने आप में एक धुरंधर एक्टर और इतने इतने सुलझे हुए और सरल इंसान, उनके साथ काम करके बहुत मजा आया।
जी जी
तो ओमपुरी साहब से तो मतलब आगे कोई हो ही नहीं सकता मेरे लिए। मेरे फर्स्ट फिल्म में मेरे फादर, तो मतलब मेरे लिए तो एक स्पेशल स्पेस उनके लिए रहेगी।
जी जी जी।
तो you I can't I can't just name one, there are so many.
तो many.
Touchwood, मैंने इतने अच्छे लोगों के साथ काम किया है कि मैं किस किस का नाम ना लूं।
हाँ, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। वैसे हमें सुनने में आया कि ड्यूरिंग कॉलेज आपके सीनियर्स थे अनुपम खेर, किरण खेर जी,
कॉलेज uh, में नहीं, ड्रामा डिपार्टमेंट में, वो फर्स्ट बैच ड्रामा डिपार्टमेंट में जब मास्टर्स कर रही थी मैं।
ड्रामा में, ड्रामा डिपार्टमेंट में हरी बोल। How how those days, वो वो दिन कैसे थे?
अरे कमाल, मतलब पहली बार मुझे ये पता चला कि क्लासरूम में नहीं, हम लोग बाहर पेड़ के नीचे बैठ के भी लर्निंग कर सकते हैं।
<laughs>
Every day was fantastic, I totally loved it. मतलब जो मैंने वहां सीखा, अपने आप को खोल दो पूरा, अपने कहीं भी बंदिश में ना बंधो तो आप एक्टर तभी बन पाते हो। अगर आप बंधे रहोगे तो कैमरा के सामने आप झूठ नहीं बोल सकते ना,
वो कैमरा पकड़ लेता है। <laughs>
कैमरा पकड़ लेता है बिल्कुल। तो इसलिए आप बेटर है कि खुल के काम करो और मन कर। और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है एक्टर्स के लिए, जो आप सोच भी नहीं सकते आम जिंदगी में, आप वो परफॉर्म कर रहे हैं, तो कितनी अच्छी बात है ना।
जी। हम्म हम्म हम्म। बहुत अच्छी बात है ये तो, मतलब अ, अम, और उसके पैसे भी मिल रहे हैं। <laughs>
<laughs> जैसे मेरा भाई मुझे कहा करता था, तो बचपन से नौटंकी करती आई है, but now you get paid for it.
या एक्चुअली <laughs> You know, this is the real, uh, you're living the dream of many people.
<laughs> Absolutely, I touch wood. I believe in this. I'm living my dream. I am so happy every day. Eh, मतलब कोई दिन भी ऐसा नहीं है uh, Sujay, जो मैंने ये uh, मेरे दिल में आया हो कि ओह आज मुझे काम पे जाना है।
Hmm. हाँ, नहीं, आज फिर मुझे जाना है।
नेवर। हाँ, आज फिर कुछ सीखने को मिलेगा, आज फिर कुछ नया करेंगे, अच्छा इसको कैसे प्ले कर सकते हैं वो।
हम्म, हम्म, हम्म। Very nice, very. आपने स्टार्टिंग में बताया कि ट्वेंटी ट्वेंटी में you worked on your brand. Please tell us more about your brand. What is the kind of products available, where they are available, so that uh, people who are actually watching this can get to know uh, more about the brand that uh, you are nurturing now.
Primarily I am an actor, तो वो तो नहीं कहीं जाने वाला। मैं एक्टर हूँ और एक्टर ही रहूंगी और एक्टर ही मरूंगी।
Obviously.
मगर यस, uh, uh, पता क्या होता है, colours, creativity heals you, आपको फील गुड फैक्टर देती है।
Yes. Mm-hmm.
तो वो मुद्दा था, I wanted to work with the artisans at the grass root level. और uh, हमारे इंडिया में इतना हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम है जो कि पता नहीं है लोगों को।
जी।
आपको मैं एक इंफॉर्मेशन देना चाहूंगी इस चीज में। गोवा, हम लोग अगर गोवा का नाम सुनते हैं तो हमें पार्टीज और और सब चीजें, बीचेस और ये मस्ती समझ में आती है।
हाँ, हाँ।
क्या आप जानते हैं कि before the Portuguese came, Goans अपनी साड़ी खुद वीव करते थे, और आज की डेट में वो रिवाइव कर रहे हैं गोवन साड़ीज।
जी। ओके।
तो वो आप देखिए इतनी खूबसूरत हैं वो साड़ियां जो जो मर चुकी थी, क्योंकि आर्टिजन्स को दबाया गया था by the you know the foreigners, मगर आज वो लोग कोशिश कर रहे हैं उन सब चीजों को फिर से रिवाइव करके लोगों तक पहुंचाने की।
Yes, yes.
सो uh, क्यों ना हम इसको लोगों तक पहुंचाएं, उसमें मदद करें हम लोग। मेरा मुद्दा ये है। तो ये सब चीजें हैं, आप देखें, एंजॉय करें, खरीदें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
<laughs> बहुत बढ़िया। Uh, to all the people who are uh, watching this right now, uh, do check out uh, Yamini Singh's brand uh, that is named uh,
Bhanot dot India, Bhanot dot India on Instagram.
Bhanot dot India. Do visit that page, follow it, और हाँ, uh, support the local artisans. जब नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं तो हम तो हमें तो करना ही करना है। <laughs>
Vocal for local, it's called vocal for local.
Vocal for local,
हाँ, मोदी साहब कह रहे हैं तो हमें क्यों नहीं करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए।
बिल्कुल करना चाहिए।
नहीं, पर मैं पॉलिटिकल नहीं होना चाहती इस समय। Let's not create controversy, let's be very normal.
Right.
Basically लोग ये ये किसी पॉलिटिकल पार्टी या उसका मुद्दा नहीं है, ये मुद्दा है जो हमारे अपने आर्टिजन्स हैं उनको सपोर्ट करने का, बस इसमें हम्म तो इसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी ना लेकर आए प्लीज, मेरी हाथ जोड़कर निवेदन है आप सबसे।
Absolutely. Absolutely.
Let's be open to those things.
Yes. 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 With this, uh, I would like to uh, uh, welcome you to a round that we call as the one word, one line answer. I'm going to ask you a set of questions जिसके आप जवाब दें सिर्फ एक word में या maximum एक line में.
Oh my God,
Would you like to try this? Okay.
tension. <laughs> जी बिल्कुल, डेफिनेटली बताइए।
Question one. One person who's most supportive in your life.
My son, इसमें सोचने की जरूरत ही नहीं है, मेरा बेटा, hundred percent.
Okay. What makes you happy?
Acting,
Okay.
I am happiest in front of the camera.
Okay. T V serials or web series?
Web series.
Define yourself in three words.
Uh, can I make six? I'm an act. I'm a mother and I'm an actor. So six.
Okay. All right. All-time favorite meal.
Pasta.
Yeah. White sauce, red sauce.
वैसे Punjabi हूँ, वैसे पंजाबी हूँ तो तंदूरी चिकन भी चल जाएगा।
<laughs> Yeah. Okay. Uh, social media platform that you most frequently use. Which one is your favorite?
Insta,
Okay.
Absolutely, because एक तो मेरा ब्रांड उस पे है और दूसरा uh, मैं it's it's really uh, connecting very well uh, with um, uh, across the globe, तो वो एक फायदेमंद है। But professionally I also like to use LinkedIn, so Insta and LinkedIn.
Okay. One thing you are most afraid of.
Nothing, I am not afraid of anything. Touch wood, <laughs> Mata Rani की कृपा है। No, not afraid of anything.
Okay. Best compliment ever received.
I am a fighter. I'm a fighter. I will fight and I will come out successful. <laughs>
Nice, nice.
I'm a seed. You bury me, I will come back as a tree.
Yes. As a tree, stronger than ever. <laughs>
Yes. बताइए.
Best compliment ever received.
I'm a good mother.
Oh. Favorite holiday destination.
I usually don't go for holidays. मैं I am a workaholic. मेरे लिए uh, so I am not, मैं मेरा घर मेरा घर is my holiday destination.
अच्छा, <laughs> Okay. Last question. One thing that you notice about someone the moment you meet them.
I look into their eyes.
Okay.
And if they're not looking into my eyes, I know there's something not right.
Ah, judgmental. Okay.
No, no, no. I'm no, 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 no.
<laughs> No.
I'm not judgmental. You know, this is one thing I want to tell you.
अच्छा.
I'm not judgmental at all. मैं मैं आपको accept करूंगी.
Okay. हाँ.
अगर आप जो भी हैं, I will accept you for what you are. I will not judge you because you know everybody have their own logics for doing things.
Okay. Okay.
So I will never judge.
Oh, okay. So this was that.
मैं अपनी कितनी फ्रीडम मैं अपनी कितनी फ्रीडम आपको दूंगी वो मैं देख लेती हूँ उससे।
Oh, वो हाँ, वो आपका है, वो आपका decision है.
I will not judge you.
<laughs> So very well played in the one word one line answer round.
<laughs> Yes.
बहुत ही डिप्लोमेटिकली कुछ चीजों को आपने वेल लेफ्ट भी किया है।
नहीं नहीं डिप्लोमेटिक नहीं। <laughs> I thought I was very good. और मुझे तो ये करण जौहर से भी ज्यादा टेंशन दे रहा था।
<laughs> अच्छा, uh, we've read somewhere that uh, you can uh, do negative roles also if any uh, good script is offered to you. कोई Movie uh, ऐसी आपने देखी हो जिसमें कोई नेगेटिव रोल को देखते आपका मन करा यार काश मैं ये रोल करूं, मजा आए?
Absolutely. Uh, हाँ, uh, बड़ी पुरानी एक फिल्म थी अर्थ, वो नेगेटिव तो नहीं थी, महेश भट्ट की फिल्म थी, महेश भट्ट जी की, जिसमें स्मिता पाटिल, शबाना आजमी, कुलभूषण खरबंदा, बहुत मतलब इंडस्ट्री के one of the best actors थे।
जी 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 एब्सोल्युटली जी
और उसमें स्मिता पाटिल जी का जो कैरेक्टर था ना, she was slightly mentally you know doing a lot of thinking and analysing.
एब्सोल्युटली हाँ हाँ
तो मुझे इस तरह के चैलेंजिंग रोल्स जिसमें आपको कुछ सोच के साइक के साथ प्ले करना हो,
करेक्ट करेक्ट
ये मुझे बहुत चैलेंज करते हैं, जिसमें आपको सोचना पड़े कि अच्छा इसमें मैं और क्या कर सकती हूँ कि ये और नेचुरल लगे।
और natural.
इस तरह का कोई कैरेक्टर मुझे मिले तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
<laughs> Okay okay. Uh, few more questions before we wrap up today's session. You are a very strong woman. Your son calls you super ma- uh, super mom, and uh, uh, you uh, consider your son as your biggest strength and support.
Yes.
What suggestions or advice you want to give to working moms today so that they manage their work and home, you know, they, they manage it. There, there are a lot of issues that have come up after COVID uh, as far as mental health of working moms are concerned. And uh, uh, I've interviewed a few people before also. Many of them have uh, raised this concern. So what advice would you want to give? Uh, I, I'm, uh, together we can give a lot of strength to them. We can pray and everything, but As an experienced person yourself, what do you think, how to maintain that work home, work life balance?
Okay, so uh, एक तो जनरल सवाल है आपका कि वर्किंग वुमेन के लिए मैं क्या एडवाइस दे सकती हूँ, और दूसरा आपका सवाल है कि कोविड के दौरान जो स्थितियां हुई उसको लेकर के वर्किंग वुमेन के लिए क्या आप एडवाइस देंगे, है ना?
Absolutely. Yes, yes, please, please.
तो हाँ, तो for working women during Covid और अदरवाइज ऑल्सो, एक जो मैं जवाब या मेरी मेरी सोच है और जो मैं मानती हूँ वो ये है कि, और ये डिस्कशन हमारी एक विमेंस डे पे भी एक मैंने किसी से इंटरव्यू हो रहा था तो बात हो रही थी कि uh, सबसे पहले तो हम लोगों को, women, not anybody else, women have to let go of a lot of things.
Ji.
हम लोग ये सोचते हैं कि हमारे बिना घर नहीं चल सकता, हमारे बिना दुनिया बिखर जाएगी, ऐसा नहीं है।
Hmm, hmm, hmm,
ये प्लीज मान लीजिए, मेरा बेटा है, अगर मैं गई हूँ बाहर, मैं ये नहीं सोच सकती हूँ कि मेरा बेटा घर कैसे, खाना कैसे खाएगा, या जब छोटा था तो स्कूल से कैसे आएगा और होमवर्क कैसे करेगा।
hmm.
आप उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दीजिए, वो समझते हैं और वो रिस्पेक्ट करते हैं कि हमारी मम्मा बाहर जाके काम कर रही है।
Ji.
It's a responsible job, but unless you treat them like adults, they will never behave like adults.
Exactly. And that pressure will mount, keep on mounting on yourself only.
Exactly. And the pressure will only come on us.
Yes, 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 yes.
किसी और को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और कल जब उन वो बड़े हो जाएंगे तो वो उठ के बोल सकते हैं ये बड़े आराम से कि हमने तो नहीं बोला था ना, आप कर रहे थे।
Hmm.
तो प्लीज इस चीज को सुनने की जरूरत नहीं है। उससे पहले ही उन्हें उनसे बैठिए, एडल्ट की तरह बात कीजिए। I have to work too. It is my, before you were born or before I was married or before I had the other life, I had me.
Hmm, hmm, hmm.
And I'm not selfish, but I'm very pragmatic. I'm being very practical by telling you people कि हमारे लिए ये जरूरी है कि हम अपने आप को पहले ठीक रखें तो ही दूसरों को ठीक रख पाएंगे ना।
True.
अगर हम ही मेंटली या इमोशनली खुश नहीं हैं तो दूसरे को खुशी कैसे दे सकते हैं? सो, इसलिए खुद को खुश रखिए, दूसरे खुश हो ही जाएंगे।
Beautiful. अपने आप हो जाए.
और बिल्कुल, और ड्यूरिंग कोविड ऑल्सो बहुत परेशानियां हुई हैं, बहुत सारे डोमेस्टिक अब्यूज और इन सब चीजों के statistics बढ़े हैं।
Yes, yes, yes.
Please come out, speak your mind, do not get scared, stand up on your own feet.
Correct.
नहीं सुनने की जरूरत है, आप अपनी इज्जत अपने हाथ में रखिए, बाकी आपकी इज्जत खुद कर लेंगे।
Absolutely true. Perfect. बहुत very well said, uh, Yamini ji. Uh, any uh, a small message for people who are uh, still struggling in the industry, the young aspirants that are uh, uh, you know planning to get into Bollywood or uh, we would say the work.
I have just one word of advice for you.
जी।
पढ़ के आइए, पढ़ के आइए, सीख के आइए।
okay.
यहाँ आप, आप कभी भी नदी में कूद के स्विमिंग नहीं सीखते हैं, आप डूबते हैं।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल।
आप स्विमिंग सीख के नदी में आइए।
हम्म
आप बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स हैं, बहुत सारी ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, प्लीज एक्टिंग सीख कर।
जी
मैं खुद I teach acting. During lockdown मैंने ऑनलाइन क्लासेस ली हैं लोगों की, और मैं सबको ये मैं अब ग्रास रूट लेवल छोटे टी, टीयर थ्री सिटीज में जा रही हूँ उनको पढ़ाने के लिए, ताकि वो सीखें, समझें कौन से कास्टिंग, जेन्युइन कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, उनसे मिलिए, उनको समझिए और अपने काम को पहले समझिए और उस कॉन्फिडेंस से आइए कि हमें करना है, हमें करियर बनाना है।
हम्म जी करेक्ट।
और अगर आप ये सोच कर आएंगे ना तो फतेह होगी।
होगी होगी। फाइटर। <laughs>
एब्सोल्युटली। एंड एजुकेशन, दिमाग, अपने दिमाग लगाइए, वरना तो परेशानियां आती हैं, चाहे आप वो इस फील्ड में हो या किसी, कोई भी इंजीनियर बिना इंजीनियरिंग करे नहीं इंजीनियर बनता है, कोई भी एम बी बी एस किए बिना डॉक्टर नहीं बनता है।
हाँ जी जी। डॉक्टर नहीं बनता, सही बात।
तो आप बिना ट्रेनिंग तो आप बिना ट्रेनिंग के क्यों एक्टर बनने की ये सोच लेकर आ जाते हैं?
एब्सोल्युटली। बहुत लोग ऐसा नहीं सोचते, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। एजुकेशन लो अपना, सेल करो, सही बात है।
तो ये समझाना, यस, ये समझाना लोगों को, यूथ को, आजकल के यंग जनरेशन, क्योंकि बहुत एस्पिरेंट्स हैं, मैं चाहती हूँ कि बहुत लोग आए, क्योंकि it's a beautiful industry.
Yes.
मुझे अट्ठाईस साल में कभी कोई परेशानी नहीं हुई है, touch wood, God has been kind. मेरे को एक बार भी कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ है जिसमें मुझे लगे कि मैं इस इंडस्ट्री में क्यों हूँ।
क्यों हूँ।
और उस चीज के की वजह ये है कि मेरी क्लैरिटी थी, मेरा फोकस था कि मुझे काम करना है और मुझे किन लोगों से मिलना है और क्या करना है, और कोई परेशानी नहीं होती। आप ये सोच कर आइए, जरूर होगा।
Wow, beautifully said. Thank you so much Yamini ji to you know give us so much time हमारे साथ जुड़ने के लिए। बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो पे आए। uh, uh, सारे ऑडियंसेस अब बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं। I will make sure कि ये सारे सवाल आपके इंस्टाग्राम हैंडल्स पे पहुंच जाएं, so that you can answer them at peace. Thank you so much.
At Yamini Singh official, yes, at Yamini Singh official, जो चाहे वो प्लीज सवाल पूछ सकता है। I will be there for you.
<laughs> Thank you so much. Bye for now.
Thank you, thank you for inviting me.
Bye. So this was Yamini Singh, जिनके साथ की हमने बहुत सारी मजेदार बातें। आज के लिए इतना ही। अगले सैटरडे को भी एक बहुत ही मजेदार एक्टर या एक्ट्रेस को लेके आऊंगा, जिनके बारे में हम बहुत कुछ जानेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। Till next Saturday, I hope and I pray that you stay safe and protected. Till then, नमस्कार।